गौले में पानीपत की तृतिय यूद्य की 263 वी बर्सी पर श्रीमंत महात जी सिंधिया पार्क अचलेशवर चुराहे पर पानीपत शौरी दिवस का आयोजन क्या गया इस मौके पर एक शुद्धांजली सभा और संगोष्टी रखी गई जिसमें मराठा समाज के लोगों ने एकत्रित होकर अपने पूर्वजों के बलिदान और शौरी को याद किया मुगलों ने माध जी साथ को एक पद्वी दीती अमीर उम्रा मुझे लक्ष्मी नंज आना हुगा तो मेरे दिमाग में आया कि लक्ष्मी नंज चुद्धे तो मैंने रात को बहुत पड़ा एक बज़े तक तब मुझे मालूप पड़ा रहा है पनाम जो ग्वाइलियर में एक इस्थान है और लक्ष्मी भाई जी दिया गया कि शोरे दिवस के रूप में जो आज हमें आयकत्रित हुए हैं इसका सबसे बड़ा उद्धिश्च यह है कि उस टाइम भी जो मराठा सामराज्य के लोग थे जियर सिंधिया राजवर्श के लोग थे जो बाकी कम्मुनिटी के लोग थे उन समने देशित के बार चाहिए सम्भावना अपने मन में रखनी चाहिए जिससे कि आने वाली पीड़ी को यह मालूम हो सके कि हम आज के दिन आज के इस बेंच मार्क को आज के इस दिवस को हम क्यों मना रहे हैं हम सिफ चाहते हैं कि सब एक जुटता होकर एक साथ मिलकर एक जगे एकत्रित हो और इस जो यह आज का दिवास है इसको भव्य रूप से मनाया जाए क्योंकि यह राष्ट के हित के लिए राष्ट की सीमाओं के अंदर गुसने वाले लोग को रोकने के लिए बनाया गया है जाओदा जन्वरी का शौर दिवस पूरे हिंदुस्तान मनाया जाता है जैसे कि कोलापोर सातारा कनेर खेड पूना बॉमबे ग्वालियर और पानीपत उसी तारितरम में ग्वालियर में भी मनाया मैं पूरे जो लोग इसमें शामिल हुए है सब लोगों का आवार करता हूं जो लोग इसमें आए तो उनका बहुत बहुत आवारी हुँ दन्यवाज जै वारत जै